होली की आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आज होली का पर्व पूरे विश्व में और यहाँ तक कि पूरे भारत में मनाया जा रहा है और लगातार लोग तैयारियों के ऊपर तैयारियां कर रहे हैं, सोच रहे हैं कल किस तरह से होली का पर्व मनाएंगे, अपनों के साथ कैसे घुलेंगे मिलेंगे। और आपने देखा होगा कि होली पर भाईचारे का एक ऐसा मिसाल दिखाई देता है जो शायद पूरे पूरे साल भर नहीं दिखाई देता। किसी दूसरे पर्व पर इतने मिनल मिलनसार, इतना भाईचारा नहीं दिखाई देता, लेकिन होली पर सभी लोग अपने गमों को भुला देते हैं और कोई अगर दुश्मन भी होगा तो उसको भी गले लगा लेते हैं। यही तो पर्व है, यही तो भारत की संस्कृति है और इस संस्कृति को ही आज हम लोगों ने जिंदा रखे हुए हैं। तो इसीलिए इस होली ऐसा क्या करें जिससे हमारे जीवन में खुशियां बढ़ जाए। अपनों के प्रति हमें ऐसा क्या करें कि उनकी लाइफ भी हमें बिल्कुल हमें अच्छा लगे और उनको भी अच्छा लगे। हमेशा याद रखना, इस होली हमें कुछ खास करना है, कुछ स्पेशल करना है। ऐसा क्या करें, ऐसा क्या स्पेशल करें जिससे अपने भी खुश हों और हम भी खुश हों। तो इस होली आपको कुछ नहीं करना है। सबसे बड़ी चीज़ याद रखना है कि सामने वाला किस तरह से खुश होता है, उसकी पसंद का मुझे विशेष ध्यान रखना है। हमेशा यह बात याद रखना कि जिस इंसान को जो पसंद हो उसे इस होली पर दे दिया जाए। अगर किसी को प्यार पसंद हो तो प्यार दिया जाए, किसी को कोई वस्तु पसंद है तो वस्तु को गिफ्ट कर दिया जाए। आप जैसे भी हो वैसे इस होली को स्पेशल बना सकते हो। छोटी-छोटी बातों का हमें ध्यान रखना पड़ेगा और उन छोटी बातों को हम ध्यान में रखकर इस होली को बिल्कुल स्पेशल बनाने वाले हैं। सबसे पहला पॉइंट कि जो आपके करीबी हैं, जो आपको बिल्कुल अच्छे से आपको प्यार करते हैं, जैसे आपके मम्मी हो गई, पापा हो गए, भाई हो गई, बहन हो गई, तो आप इस होली उनको स्पेशल फील करा सकते हैं। कुछ ऐसा यूनिक ट्रिक निकालें जिससे आधार पर वो इस होली बहुत अच्छे से एंजॉय करें और बहुत अच्छे से वह इस होली को मनाएं। दूसरा, हम उन सभी दोस्तों को भी ध्यान में रखें जो दोस्त शायद हमारे पीछे छूट गए हैं, जो दोस्त शायद बचपन में पीछे छूट गए हैं, पढ़ाई के दौरान पीछे छूट गए हैं, शायद हम किसी अलग मुकाम पर अलग जगह पर आकर बैठे हुए हैं, किसी भी पद पोजीशन पे हों, किसी भी ओहदे पर हों, चाहे कितने ही हम एजड हों, चाहे बुजुर्ग हों, चाहे हम टीन एज में हों, किसी भी आयु वर्ग के हों, लेकिन हम उन सभी दोस्तों को हमें याद करना चाहिए जो दोस्त हमारे पीछे छूट गए हैं।
आज उन दोस्तों के साथ होली मनाने का दिन है। अगर उन दोस्तों को याद कर करके, कोई दोस्त है उसको मैं 10 साल पहले मिला था, शायद उसके नंबर मेरे पास नहीं है, और शायद मैं अगर इस बार उस दोस्त को कहीं से भी अगर कांटेक्ट करूं तो मान के चलना आपकी होली बहुत स्पेशल होने वाली है। वो दोस्त आपको 10 साल बाद जब फ़ोन करे या आप उसको फ़ोन करो तो कितना स्पेशल फील होगा। ये चीज़ हमेशा करें। होली पर जितने भी दोस्त हों उनको एक बार ज़रूर कांटेक्ट करें। इससे क्या होगा, आपका बॉन्डिंग बहुत अच्छी और रिलेशन बहुत अच्छे होंगे, आपकी खुशी डबल हो जाएगी। लगातार आज हम चिंताओं में हैं, टेंशन में हैं, डिप्रेशन में हैं, लेकिन ये डिप्रेशन आज के डिलीट, आज के लिए डिलीट मारो, क्योंकि ये डिप्रेशन आज के लिए नहीं है। जिंदगी भर हमने डिप्रेशन लिए, चिंताएं ली, आज ये करना है कल वह करना है, एक दो दिन भाई इसको स्टॉप करो और हमें खुशी के साथ, हैप्पीनेस के साथ इस पर्व को बड़े धूमधाम से मनाना है। अगला जो टिप्स है, हमेशा हमारे जो साथ रहते हैं, हमेशा 24 घंटे जो हमारे साथ रहें, उनको भी स्पेशल फील कराओ। अगर आप उनसे चिड़चिड़े रहते हो, आप उनसे मनमुटाव रखते हो, आप कहीं ना कहीं उनकी बात नहीं मानते, तो आज उनको भी स्पेशल फील कराने का दिन है। तब जाकर आपकी होली सक्सेसफुल होली होगी। हमेशा थोड़ा सा ध्यान उन गरीब परिवारों का भी रखें जो शायद आपके घरों में किचन में बर्तन साफ करने का काम करते हैं या फिर खाना बनाने का काम करते हैं, आपके बच्चों को संभालने का काम करते हैं, आपके घर में गार्ड की नौकरी करते हैं, यानी जो छोटे बेचारे गरीब तबके के व्यक्ति जो आपके घर में किसी न किसी कारणवश काम कर रहे हैं, तो उन सभी लोगों को भी आपको स्पेशल फील कराना है। होली सभी के लिए है, पर्व सभी के लिए आता है, वह भी इंसान है, हम भी इंसान हैं। थोड़ी सी खुशी अगर उनके साथ बांट ली जाए तो कोई गम नहीं है। थोड़ा सा उनको भी स्पेशल फील कराएं कि जो बेचारे गरीब है, जो अच्छे से अपने पैसे से होली नहीं मना सकते, थोड़ा सा उनकी मदद करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो मान के चलना कि आपको अंदर से बहुत अच्छा फील होगा। होली के टाइम पर अपने बुजुर्गों का भी ध्यान रखें, उनको भी स्पेशल फील कराना ना भूलें, क्योंकि बुजुर्ग जो होते हैं हमारे परिवार की शान होते हैं, क्योंकि बुजुर्गों से ही हमारे परिवार का नाम है। तो जब वो खुश होंगे तो कहीं ना कहीं हमारा जो परिवार की जो आत्मा है वह खुश होगी। तो परिवार की अगर आत्मा खुश होगी तो इसका मतलब ये मान के चलना आपका परिवार हमेशा हैप्पी रहेगा।
इस होली अपने बुजुर्गों को भी हमेशा ध्यान रखें और उनको भी एक अच्छा स्पेशल फील कराएं। इसी होली पर हमें क्या करना है, हम दोस्तों के साथ साथ हमें क्या है, आस पड़ोस के जितने भी व्यक्ति हैं जिनसे भी हमारे कहीं ना कहीं जो रिलेशन ख़राब हो चुके हैं, उन रिलेशनों को भी हमें क्या करना है, सुधारना है, क्योंकि ये मौका होता है। त्यौहार हमें रिलेशन सुधारने का मौका देते हैं। त्यौहार हमें बहुत सारे जो मनमुटाव हमारे बीच में चल रहे हैं उनको सुधारने का मौका देते हैं। ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अपॉर्चुनिटी इसलिए कह रहा हूँ मैं क्योंकि त्यौहार पर हर कोई सॉफ्ट कॉर्नर रखता है। त्यौहार पर हर कोई व्यक्ति एक सॉफ्ट कॉर्नर यूज़ करता है। हर कोई चाहता है कि मैं दूसरे से जाकर मिलूं, हर कोई चाहता है कि मेरे से भी कोई बोले, हर कोई चाहता है कि मेरे को भी कोई हैप्पी रखे। तो हमेशा ध्यान रखें कि अगर आपका साल भर में अगर किसी से मनमुटाव हुआ है तो उस मनमुटाव को मिटाने का सबसे अच्छा जो पर्व है वो होली है। क्योंकि होली पर जब हम रंग लगाते हैं एक दूसरे को तो कितना स्नेह से, कितना प्यार से, कितना सम्मान के साथ एक दूसरे को रिगार्ड देकर हम एक दूसरे से बात करते हैं, एक दूसरे को रंग लगाते हैं। रंगों का त्यौहार है तो रंग हम नेचुरल रंग ही ज़्यादा यूज़ करें, क्योंकि ज़्यादातर आज केमिकल वाले रंग आ रहे हैं, तो केमिकल वाले रंगों को थोड़ा अवॉइड करें। थोड़ा सा नेचुरल जो रंग है उन्हीं रंगों को अपने जीवन में आप भरें, क्योंकि जो रंग है वह हमारी बहुत ही, मतलब ये मान के चलना कि हमारे नेचर ने हमें एक सौगात दी है। रंग हमारे जीवन में बहुत मायने रखते हैं। इसीलिए स्थूल रंगों के साथ साथ आपके मन के जो रंग है उनको भी आपको क्या करना है, अच्छा से अच्छे से एंजॉय करना है। मन के रंग कौन कौन से हैं? सुख है, शांति है, प्रेम है, आनंद है, करुणा है, दया है। ये आपके जीवन के रंग है, ये जीवन के आपके रंग है और इन्हीं रंगों को आपको अपने जीवन में संजोना है, अपने परिवार के भी जीवन में संजोना है और हमारे जो बिल्कुल करीबी लोग हैं उनको भी आपको अच्छा स्पेशल फील कराना है। इस होली बहुत धूमधाम से, बहुत अच्छे से और बहुत प्यार और स्नेह के साथ होली मनाएं और पुनः आपको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।